नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हमारे Sindhi स्टाइल seyal batata की रेसिपी। ये आलू में से बनाए जाते हैं। हम सिंधी में आलू को पटाटा कहते हैं। इतनी मसालेदार ये सब्ज़ी बनती है ना रोटी पराठे के साथ, चावलों के साथ, तो ये बहुत बढ़िया लगती है। उसके लिए चाहिए आपको चार कच्चे आलू। अब देखिए मीडियम साइज़ के मैंने लिए हैं। अब ज़्यादा बड़े मत लेना, इस तरह से ही लेना और छोटे भी मत लेना। अब ये कच्चे जो आलू है इसका हमें छिलका इस तरह से निकाल लेना है। सारे आलू का देखिए, चारों आलू का मैंने छिलका निकाल लिया है। अब ये आलू को देखिए ऊपर की तरफ से बीच से काट लेना है। सारे आलू हम बीच से इस तरह से काट लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आलू काटने के बाद अब हमें ये आलू का एक टुकड़ा लेना है और उस पर देखिए इस तरह से निशान बनाने हैं, यानी कि मार्क करने हैं। नीचे तक आलू को काट मत देना, पूरा आधे तक ही रखना। अब इसे मैंने प्लेट में रख दिया। इसके अंदर मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच आमचूर पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और दो से तीन चम्मच तेल। ये जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं वही तेल है, गरम करके नहीं डालना, बस ऐसे ही डालना। अच्छे से मसालों को इस तरह से मिला लेना है तेल के अंदर। देखिए इस तरह से मिला लिया है। उसके बाद अब ये आलू लेना है और जो हमने ये कट लगाए थे, ये कट के अंदर ये पूरा मसाला अच्छे से भर लेना है। सच बता रही, ये सब्ज़ी खाने में इतनी खतरनाक लगती है ना, मतलब आपको मज़ा ही आ जाएगा। और शायद ही आपने कभी ये ट्राई की होगी, पर अब ये वीडियो देखकर आप ज़रूर ट्राई करना। देखिए सारे मसाले मैंने अच्छे से सभी आलू में लगा लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने गैस को ऑन करके कुकर रख दिया। ये कुकर में बनाएंगे ताकि झटपट से भी बन जाए और आपको खाने में भी मज़ा आए। देखिए इसके अंदर मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे ही गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच जीरा, इसी के साथ मैंने तीन से चार प्याज और दो से तीन हरी मिर्ची को एकदम बारीक बारीक काट लिया था दोनों को। इसे हम एक मिनट तक भूनेंगे। उसके बाद इसके अंदर मैंने डाल दिए तीन टमाटर कटे हुए, एकदम लाल लाल टमाटर डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। टमाटर और प्याज को हमें भूनना है लगभग दो से तीन मिनट के लिए। देखिए इस तरह से भूनने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट तक भूने मसालों को। यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग दो मिनट हो गए। तो ये जो मसाले वाले आलू थे ना, बस इस तरह से हमें ये प्याज टमाटर के ऊपर रख देने हैं। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो देखिए पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना है, बस आधा कप जितना ही डालना। और ये जिसमें हमने मसाला बनाया था ना, वही मैंने इस्तेमाल किया। कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे दो विसल यानी कि दो सीटी आने तक पकाएंगे। जैसे ही पक जाए गैस को बंद कर ले, प्रेशर निकलने दे, उसके बाद ही ढक्कन को खोले। ज़्यादा सीटी मत लगाइएगा। अगर चार आलू की बना रहे हैं तो बस इतनी ही सीटी लगाइएगा, ज़्यादा लगाएंगे तो ये आलू पूरे टूट जाएंगे। तो बनकर तैयार है ये हमारे Sindhi स्पेशल seyal batata. ज़रूर ट्राई कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.